नमस्कार, मैं हूं नीतू शमी राठौर। स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहद विशेष कार्यक्रम ग्रहों की माया जीवन का रहस्य। दर्शकों, आप सभी की जिंदगी से तमाम परेशानियों को दूर करने और आपको जीवन जीने की कला सिखाने के लिए कार्यक्रम में इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं विश्वविख्यात ज्योतिषाचार्य, वास्तु विशेषज्ञ, कथावाचक और उपाय विशेषज्ञ guru maa श्रीमती Manju Bhardwaj जी। तो चलिए उनका स्वागत करते हैं। guru maa, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जय माता दी।
जय माता दी। आज आपको बताया जाएगा कि जीवन में आप लाख प्रयास करते हैं लेकिन आपको फर्क नहीं पड़ता है, फायदा नहीं मिलता है, मंजिल नहीं मिलती है। तो आज आपको छोटे-छोटे उपाय बताएंगे कि आपके अगर कार्यों में रुकावट है, आपको बाधा है। कहते हैं जीवन कांटों का सफर है और हौसला उसकी पहचान है। रास्ते पर तो सभी चलते हैं, रास्ते बनाकर चले वही इंसान है। तो आज आपका विषय रहेगा कि अगर आपका कार्य बनता बनता रुक रहा है और आपका कार्य नहीं चल रहा है, छोटे छोटे सरल उपाय करें और अपने जीवन को धन्य बनाए। कहते हैं ज्योतिष एक साइंस है, ज्योतिष एक ज्ञान है और ज्योतिष के माध्यम से हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। छोटे छोटे उपाय हमारे जीवन में तरक्की और आगे बढ़ने में हमें सहायक होते हैं। जीवन किसके संग, जीवन हमारे जीवन के दो पहलू होते हैं, कष्ट और सुख और दुख दो ही पहलू होते हैं। लेकिन जीवन में आने जाने वाले दुख और प्रभाव से अगर हम हार जाएंगे तो हम अपना जीवन को हार बैठते हैं। लेकिन हमें हारना नहीं है, हमें अपने मंजिल पर, अपने रास्ते पर चलना है। छोटे छोटे सरल उपाय करके अपने ग्रहों की शांति करनी है, अपने ग्रहों का सम्मान करना है और अपने जीवन को धन्य बनाना है।
बिल्कुल दर्शकों, पिछले कई वर्षों से लगातार guru maa अपने ज्योतिष विद्या के माध्यम से हजारों लोगों की जिंदगियों को बदल चुकी हैं। उन्होंने बताया है कि आखिर जीवन में सफलताएं कैसे हासिल की जाएं, जीवन जीने की कला आखिर है क्या, वो लगातार guru maa हम सभी को बता रही हैं। बहुत सारे चैनल्स पर हमने आपको देखा है guru maa, आप इतने सारे कार्यक्रम करती हैं, वहां पर लगातार लोगों की जिंदगियों को बदल रही हैं। तो आज आप सभी अगर जानना चाहते हैं कि किस तरीके से, कौन से उपाय हैं जिन्हें अपनाकर आप अपनी जिंदगी में सफल हो सकते हैं, आप बहुत कोशिश करते हैं, बहुत प्रयास कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आप सफल नहीं हो पा रहे, तो हमारे इस प्रोग्राम में आप कॉल कीजिए। नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर लगातार फ्लैश हो रहा है, इस नंबर पर आप हमें फोन कीजिए। एक फोन कॉल दर्शकों आपकी जिंदगी बदल सकता है। वो उपाय आप जान सकते हैं जिनके माध्यम से आप सफल हो सकते हैं। दर्शक एक हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। आपका नाम?
हेलो दीदी नमस्ते।
जय माता दी।
जय माता दी गुरु माता जी।
जय माता दी बेटा।
जी माता जी, मुझे अपने पति के बारे में जानना था।
बिल्कुल बताइए बेटे, डेट ऑफ बर्थ बताइए।
उनकी डेट ऑफ बर्थ है तीस मई उन्नीस सौ सत्तर।
हेलो,
जी जी, उनके जन्म का समय?
30 मई 1970 रात्रि ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे रात का।
रात के साढ़े ग्यारह बजे। और कहाँ पर हुआ था जन्म?
जी ये संभल मुरादाबाद।
संभल मुरादाबाद। जी, तो क्या जानना चाहती हैं आप अपने पति के बारे में?
जी माता जी, इनका ना स्वास्थ्य पिछले डेढ़ दो साल से बहुत खराब चल रहा, बहुत ट्रीटमेंट कराया, कुछ भी आराम नहीं है।
जी जी जी
और दूसरा इनकी नौकरी में बड़ी दिक्कत आ रही है, इनके अधिकारी लोग बहुत परेशान करते हैं, डिप्रेशन में रहते हैं।
बिल्कुल, सबसे पहले बेटा मैं इनके कुंडली के विषय में आपको बताना चाहूंगी।
जी जी
मीन इनकी राशि है, मकर इनका लगन है, पूर्ण काल सब दोष बना हुआ है, पूर्ण इनका पितृ दोष बना हुआ है। इनके पेट की समस्या बहुत रहेगी और इनके शारीरिक वे कोई ना कोई रोग इनका लगा रहेगा। हर एक कार्य में इनको रुकावट होएगी। आप लाख प्रयास कर ले फिर भी इनको कहीं ना कहीं कोई दिक्कत जरूर आ जाएगी। चंद्रमा की महादशा चल रही है, चंद्रमा में मंगल और मंगल में राहु की युति चल रही है। देखिए ये समय बहुत कष्टकारी है और अभी अभी हमने आपको बताया है कि जीवन जो है, डॉक्टर अभी आपको धीरे धीरे आपको सब बता देंगे कि साइंस जो ज्योतिष है वो हमारे एक एक ग्रह से हमारे शरीर में बीमारियां उत्पन्न हो जाती है। अगर हम अपने ग्रहों का सम्मान करते हैं और दवा लेते हैं, दवा और दुआ हमारे जीवन के अंदर अगर दोनों मिल जाए तो हमें रोगों की शांति मिल जाती है। बेटा हम दावे और वादे से आपको कहते हैं कि सवा महीने के अंदर अंदर आपको 100% राहत मिल जाएगी। 10 दिन के अंदर अंदर आपको दवा लगनी शुरू हो जाएगी। जब आपको हमारे उपायों पर विश्वास हो जाए छोटे छोटे पर, उसके बाद आप अपनी कुंडली का आकलन अवश्य कराएं। एक छोटा सा उपाय करें, रविवार से शुरू करें। आटे का एक पेड़ा बनाना है, पानी का एक गिलास ले लेना है, किसी भी प्लेट के ऊपर रख करके सर से 7 बार आपने उसको उतारना है। पेड़ा आपने गाय को खिला देना है और पानी आपने पौधे में डाल देता है, देना है। 3 दिन लगातार आप ये उपाय करें, चमत्कारिक रूप से आपको फायदा होगा, इनकी सेहत अच्छी हो जाएगी। और आज जो विषय हमने उठाया है कि आपको तरक्की नहीं मिलती है, कार्यों में बाधा होती है, रुकावट होती है, तो ये उपाय भी अपने जीवन में आप उतार करके देखिए, जरूर जरूर आपको राहत हो जाएगी। चलो आप आज एक और उपाय बता देते हैं कि इनका बिजनेस कारोबार भी अच्छा चले, तो उसके लिए आपको क्या करना है, बुधवार को गौशाला में जाना है और 11 गायों को चारा डालना है। 11 बुधवार ये उपाय करके देखिए, रोगों से शांति मिलेगी, जीवन में तरक्की होगी, कार्य होगा और इनका बिजनेस चलना शुरू हो जाएगा।
जी, तो माता जी आपको लगातार बता रही हैं वो छोटे-छोटे अचूक उपाय जिसकी, जिन्हें अपनाकर आप जीवन में तरक्की पा सकते हैं। लेकिन उससे पहले एक दर्शक हमारे साथ हैं। जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। आपका नाम?
हेलो, नमस्कार जी।
जी नमस्कार।
जय माता दी।
मेरा नाम प्रवेश है जी।
जी प्रवेश जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हम दिल्ली से बात कर रहे हैं जी।
जी, आप अपने बारे में जानना चाहते हैं तो आपका डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
जी मुझे अपनी बेटी के बारे में जानना है जी।
जी, उनका डेट ऑफ बर्थ बताइए।
इनका डेट ऑफ बर्थ है चौदह मार्च दो हज़ार नौ,
14 मार्च 2009
सुबह दस बजकर चार मिनट,
जी, सुबह दस बजकर चार मिनट।
दिल्ली का जन्म है जी।
जी, दिल्ली में हुआ था आपकी बेटी का जन्म। तो क्या जानना चाहते हैं आपकी बेटी के बारे में आप?
मैं ये जानना चाहता हूँ, बहुत जिद्दी हो गई है, पढ़ाई लिखाई में भी इसका ध्यान कम लगता है, इसको स्किन की प्रॉब्लम भी रहती है थोड़ी।
जी।
<clears throat> देखिए बेटे,
तो भविष्य आगे कैसा रहेगा, पढ़ाई लिखाई में कैसी रहेगी ये आगे?
बिल्कुल घर बैठ करके अगर आप अपने भविष्य का पूरा ज्ञान ले लेंगे तो फिर क्या कैसे होगा बेटे। सबसे पहले मैं आपने जो भी यहाँ आज मेरे दर्शक जो भक्त मुझे देख रहे हैं, अगर किसी भी भक्त ने मुझे जय माता दी नहीं बोला, मैं उसकी कुंडली बिल्कुल नहीं देखूँगी, क्योंकि भगवान की माँ का नाम लेने से अगर आपको परेशानी है तो ग्रहों की शांति आपकी कैसे होगी। कोई भी कार्य अगर जीवन में आप शुरू करते हैं तो भगवान के नाम से, अपने इष्ट देवताओं के नाम से शुरू करिए, देखिए समस्याएँ कैसे छूट जाती है। जिद्दी का आपका एक जरूर बताएँगे, बेटी का भविष्य बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन इनको मातृ दोष बना हुआ है, चांडाल योग इनको बना हुआ है, केतु की महादशा चल रही है, बेटी जिद्दी भी रहेगी और इनकी पढ़ाई में भी रुकावट आएगी। तो प्रयास करना समय रहते हुए, लाखों करोड़ों आप खर्चा करते हैं, होटलों में घूमते हैं, खाते हैं, पीते हैं, लेकिन कभी अपने कर्मों को सुधारने का प्रयास कीजिए, अपने ग्रहों की शांति कीजिए। जहाँ आपका मन करता हो, जहाँ आपका दिल और विश्वास करता हो, उससे मिलकर के अपने ग्रह की शांति कराइए। देखिए उपाय क्या होते हैं, एक छोटी सी दवा होती है, तुरंत खाएँगे तुरंत राहत मिल जाएगी, लेकिन अगर आप जड़ से उस रोग को खत्म करना चाहते हैं तो अपने ग्रहों का सम्मान अवश्य करें। बेटी का मातृ दोष की पूजा आप अवश्य कराएँ और एक छोटा सा उपाय करिए, नहाने वाले पानी में कच्चा दूध डाल दे इनके, 40 दिन लगातार ये उपाय करें। एक चांदी की छोटी सी कटोरी में गंगा जल भर के सोए, सुबह इसको पिला दे। देखिए 20 दिन के अंदर अंदर आपकी बेटी नॉर्मल हो जाएगी, जिद नहीं करेगी, शांत हो जाएगी, पढ़ाई में मन करने लगना इनका शुरू हो जाएगा।
जी, और अगले दर्शक भी हैं हमारे साथ, अब उनसे बात करेंगे। स्वागत है आपका कार्यक्रम में, जय माता दी।
जय माता दी जी।
जी, आपका नाम?
मेरा नाम सुखजीत कौर है जी।
जी सुप्रीत जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हम मलोट पंजाब से कर रहे हैं जी।
जी, तो आप अपने बारे में जानना चाहती हैं?
नहीं, अपने बेटे के बारे में जी।
उनकी डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
2003
जी।
दिन शनिवार।
जी सुप्रीत जी, पहले तारीख, कौन से महीने में जन्म हुआ था और फिर साल बताइए।
हाँ जी, 18 जनवरी
18 जनवरी।
2003 दिन शनिवार,
जी, कितने बजे का जन्म है?
सुबह आठ बजकर तेईस तेईस मिनट का।
जी, सुबह आठ बजकर तेईस मिनट। और कहाँ पर हुआ था आपके बेटे का जन्म?
हाँ, गंगानगर में जी।
गंगानगर में।
हाँ जी।
जी, तो क्या, क्या जानना चाहती हैं आप अपने बेटे के बारे में?
इसके बारे में पूछना है, ये कौन सी लाइन में जाएगा और हमारे लिए कैसा रहेगा हमारा बेटा, हमारे घर का, इसकी कुंडली से देखकर बताओ कि योग कब बढ़ रहा है।
जी।
सबसे पहले बेटे के विषय में आपको बताना चाहेंगे, घर का योग बन रहा है। अब आप आज की माँ की कृपा से कोल लग गई तो सारी समस्याओं का हल एक बार नहीं होता बेटे। आज बेटे के विषय में जाने, बेटे को फर्क पड़ता है, फिर आप घर के विषय में जरूर जाने। आपको एक बेटे के लिए बताते हैं, भविष्य इनका बहुत अच्छा है। और अगर आप ये कहें कि हमारा पूरा जीवन अच्छा रहे तो ये तो पॉसिबल नहीं है। ग्रहों की स्थिति होती है, बदलती रहती है, सुख दुख आते रहते हैं। दिन और रात, अगर सारी रात चलती रही तो दिन कब आएगा, दिन चलती रही तो रातें कब आएंगी। लेकिन ये हमेशा अगर हर व्यक्ति चाहता है, हर भक्त ये चाहता है कि जीवन में खुशियां ही खुशियां रहे, तो ये हमेशा किसी भी समय पॉसिबल नहीं होता है। ये उतार चढ़ाव जीवन है, कभी भी जो भी महादशा अंतर्दशा आएगी समय हमेशा बदलेगा। भविष्य इनका बिल्कुल ठीक है, उतार चढ़ाव रहेगा। इनको पूर्ण पितृदोष बना हुआ है, पूर्ण ग्रहण दोष बना हुआ है। और लाइन अगर ये करना चाहते हैं तो बीटेक करें, ये इंजीनियर लाइन में ये जा सकते हैं। एक छोटा सा उपाय करें जो इनकी रुकावट हट जाए। शनिवार के दिन कड़वा नीम का पौधा बेटे के हाथ से लगाएं, सवा महीना सींचे और बुधवार को जाकर के गाय को हरा चारा डालें, तो ये पढ़ाई भी करेंगे और इनके भविष्य में आने वाली रुकावटें वो समाप्त हो जाएगी और ग्रहों की शांति इनकी अवश्य होगी।
जी बिल्कुल, लगातार बहुत सारे दर्शक देश के हर एक कोने से हमें कॉल कर रहे हैं और अगले कॉलर भी है हमारे साथ, अब उन्हें शामिल कर लेते हैं।
हेलो।
स्वागत है आपका कार्यक्रम में, जय माता दी।
जय माता दी।
जी आपका नाम?
हाँ जी, मेरा नाम उषा है,
जी उषा जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
पंजाब से।
जी, तो आप अपने बारे में जानना चाहते हैं?
मेरी बहन के बेटे के बारे में पूछना चाह रही हूँ।
जी, उनका डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
नाम संजीव कुमार है और बारह जून उन्नीस सौ तिहत्तर,
जी जी। 12 जून 1973,
आठ बज के चालीस मिनट रात के,
रात के आठ बजकर चालीस मिनट। कहाँ पर जन्म हुआ था?
जिला जलंधर में हुआ है।
जी जी, तो क्या जानना चाहेंगे आप उनके बारे में?
इनके घर में थोड़ा सा अपसेट से हो रहे हैं, घर में झगड़ा वगैरह चल रहा है इनके आपस में। माँ को फैमिली छोड़ के चली गई है झगड़ा करके, माँ के फादर मरे को भी पाँच महीने हुए हैं।
जी जी जी, गृह क्लेश बना हुआ है इनके घर में।
देखिए बेटा, ये सारा हमारे ग्रहों का खेल होता है। ग्रहों की माया जीवन का रहस्य, जीवन में एक एक ग्रह आपके जीवन को बदल देते हैं। ग्रहों की युति होती है, माँ का सुख मिलता है या पिता का सुख मिलता है, सब कुछ हमारे जीवन में हमारे कर्मों का, हमारे ग्रहों का खेल होता है। कर्क इनका लगन है और राशि जो बनती है इनकी राशि है तुला राशि है। संपूर्ण काल सर्प दोष बना हुआ है, गुरु इनका नीच का है, पूर्ण इनका पितृदोष बना हुआ है, बुध इनका नीच का है और बुध की महादशा चल रही है। राहु नक्षत्र का स्वामी है, स्वाति इनका नक्षत्र है। देखिए समस्या बहुत है जीवन में, ना माँ का सुख है, ना पिता का सुख है, ना इनके जीवन में पत्नी का सुख है, क्योंकि गुरु नीच का होकर पत्नी भाव में बैठ गया है। तो जीवन में बहुत से संघर्ष है, उतार चढ़ाव है। लेकिन अगर हम ऐसे ही हाथ पे हाथ धर के बैठ जाते हैं कि हमारे जीवन में तो दुख है, तो नहीं जिंदगी चलती है। अगर आपके ग्रहों का कोई उतार चढ़ाव आ गया है, आपकी कुंडली में कोई दोष बन गया है, तो आप उनका आकलन अवश्य कराए। कुंडली का आकलन कराने के बाद अगर आप छोटे-छोटे उपाय करते हैं तो जीवन आपका आगे चलना शुरू हो जाता है। एक छोटा सा उपाय करें बेटे, इनको थोड़ी बहुत राहत तो मिल जाएगी, लेकिन अगर आपको राहत मिलती है तो जरूर जरूर इनके ग्रहों की शांति आप अवश्य कराएं। 400 ग्राम हरा मूंग लेना है साबुत, बुधवार की रात को भिगो करके रखना है और सुबह गाय को खिलाना। एक महीना लगातार, एक महीना लगातार अगर ये इस उपाय को करता है तो मान सम्मान, पैसा, शोहरत और इज्जत सब कुछ इनके कदमों में आ जाएगी। प्रयास करे, उसके बाद ये कुंडली का आकलन अवश्य कराए।
बिल्कुल दर्शकों, लगातार बहुत से दर्शक हमें कॉल कर रहे हैं, हो सकता है किसी कारणवश आपका फोन ना लग पाए तो नंबर आप देख सकते हैं माता जी से मिलने के लिए लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहा है। और मैं तो कहूंगी कि आप माता जी से जाके मिलिए, क्योंकि उपाय करते हैं आप स्थायी तौर पर कहीं ना कहीं जो जिंदगी में आपके दुख होते हैं वो दूर नहीं होते हैं। आप माता जी से मिलेंगे, अपनी कुंडली दिखाएंगे तो आपका संपूर्ण जीवन माता जी के सामने होगा। माता जी आपको बताती हैं कि परेशानियां तो दूर होंगी आपकी जिंदगी में, लेकिन जिंदगी को आखिर आपको जीना कैसे है, जीवन का पूरा ज्ञान माता जी आपको जरूर बताएंगी और देखिए कैसे आपके जीवन का उद्धार होता है। फिलहाल अगले दर्शक हैं हमारे साथ, उनसे बात करते हैं। स्वागत है आपका कार्यक्रम में, जय माता दी।
जय माता दी माता जी।
जय माता दी बेटे,
जी
माता जी मुझे अपने बेटे के बारे में जानना था।
बताइए बेटा।
जी उसकी डेट ऑफ बर्थ है 21 सितंबर
जी, 21 सितंबर
जी 2002।
2002, जन्म का समय
जन्म का समय सुबह के पाँच बज के बारह मिनट।
सुबह के पांच बजकर बारह मिनट। और कहाँ पर हुआ था आपके बेटे का जन्म?
जी मुरादाबाद।
मुरादाबाद, यूपी। जी, तो क्या जानना चाहते हैं बेटे के बारे में आप?
क्या
जी इसके बारे में जानना चाहना था कि ये आगे भविष्य में क्या बनेगा, कैसे इसकी पढ़ाई होगी, ये ठीक निकलेगा नहीं, इसकी लाइफ आगे कैसी होगी, किस लाइन में हम इसे भेजें, इसका शुभ अंक क्या है, शुभ दिन क्या है।
बहुत सारे सवाल, <laughs> बहुत सारे सवाल आपने पूछ लिए, माता जी
माता जी।
चलिए <clears throat> अगर बेटा सब कुछ जान लेंगे तो फिर आगे क्या करेंगे जीवन में, लेकिन कोई बात नहीं बच्चे, जब यहाँ किसी की कोल भी लगती है ना तो माता रानी का आशीर्वाद उस तक पहुंच जाता है।
आपको बता रही हैं।
यहाँ पर सबकी बातें होना संभव नहीं होता है। अपने आप को भाग्यशाली माने कि आज आपकी कोल लग जाती है, यहाँ घर बैठ करके आप अपना और अपने परिवार का समाधान कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं भगवान की और माँ की मेहर है आपके ऊपर, जो आप अपने बच्चे का भविष्य बैठ करके बिना घर कहीं जा करके उनकी शांति कर रहे हैं। बेटा, बेटे के बारे में मैं बताना चाहूंगी, मेष इनकी राशि है, कन्या इनका लगन है, पूर्ण पूर्ण मांगलिक है, पूर्ण पूर्ण पितृदोष है, पूर्ण इनको कालसर्प दोष है, बुध इनका उच्च का है, सूर्य ग्रह इनका नीच का है, गुरु इनका उच्च का है। तो दो ग्रह उच्च के हैं, एक ग्रह नीच का है, कालसर्प दोष, पितृदोष। थोड़ा सा इनका वैवाहिक जीवन, आप जब भी आप शादी करें तो मांगलिक लड़की से करना, लेकिन सरकारी नौकरी का योग है। कहीं ना कहीं भगवान कुछ कहता है ना, सुख और दुख, कहीं अच्छा भी देता है तो थोड़ी सी कहीं बुराई भी दे देता है। बुराई क्यों मिलती है? बुराई हमारे कर्म के अनुसार मिलती है कि हम क्या कर्म करके पैदा हुए हैं, किन ग्रहों का अपमान करके पैदा हुए हैं, क्या समस्या लेकर के हम पैदा हुए हैं, वही समस्या हमारे जीवन में आ जाती है।
शुक्र की महादशा चल रही है बेटा, इसको मेडिकल लाइन में डाल सकते हैं, इसको बैंक की लाइन में आप डाल सकते हैं, इंजीनियर इसको बना सकते हैं, आईएएस ऑफिसर इसको बना सकते हैं। अगर इस बच्चे की कुंडली को आपने समय रहते हुए ठीक करा लिया तो ये बच्चे की कुंडली राजाओं वाली कुंडली है। ध्यान रहे, देखिए हम सब कुछ करते हैं, सब कुछ करते हैं, जब जहां बात ग्रहों की आ जाती है, जहां बात ज्योतिष की आ जाती है, वहां पर हम अपने मन को डामाडोल कर लेते हैं। लेकिन नहीं, ये हमारे जीवन में कभी भी देखना, आप लाख प्रयास करते हैं, इधर घूमते हैं उधर घूमते हैं, डॉक्टर के जाते हैं, सारे प्रयत्न करने के बाद फिर आपके मन में एक ही बात आती है, क्यों ना हम अपनी कुंडली को दिखा लें। तो कहीं ना कहीं आप भी मानते हैं कि ज्योतिष ग्रह जो होते हैं इसके बहुत पावर होती है और हमारा भविष्य इसी के ऊपर चलता है। तो समय रहते हुए बेटे की कुंडली का आकलन कराइए और एक छोटा सा उपाय कीजिए जिससे इनके बेटे को, आपके बेटे को राहत मिल जाएगी। क्या करना है, शुक्रवार को थोड़े से चावल बना देने हैं और उसमें नमक मिलाना है और बेटे के सर से सात बार उतार करके कौवों को खिलाना। इक्कीस दिन लगातार ये उपाय करें और आप एक केला बेटे से शिवलिंग के ऊपर रखना शुरू करें, सवा महीना लगातार करें, देखिए चमत्कारिक रूप हो जाएगा, पढ़ाई में मन लगेगा, रुकावटें दूर हो जाएगी, भविष्य इनका उज्जवल हो जाएगा।
जी माता जी लगातार आप सभी के समस्याओं का समाधान बता रही हैं और अगले दर्शक हैं हमारे साथ, उनसे बात करेंगे अब। स्वागत है कार्यक्रम में आपका, जय माता दी।
हेलो हेलो, जय माता दी।
जी आपका नाम?
मेरा नाम पवन है जी।
पवन जी कहाँ से बात कर रहे हैं?
हम गाजियाबाद से बात कर रहे हैं। मुझे अपने पोते के बारे में जानना है।
डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
उसकी डेट ऑफ बर्थ है आठ दिसंबर दो हज़ार चौदह।
8 दिसंबर 2014 जी,
दो शाम को पाँच बज के दस मिनट।
शाम को पाँच बजकर दस मिनट इनका जन्म हुआ था। और कहाँ पर हुआ था आपके पोते का?
दिल्ली जी, दिल्ली।
जी जी जी, दिल्ली में जन्म हुआ है। तो क्या जानना चाहते हैं आप?
मैं उसके स्वास्थ्य के बारे में जानना चाहता हूँ, उसका स्वास्थ्य वगैरह ठीक रहेगा आगे भविष्य में, वो सही तरक्की उज्जवल रहेगा, उसका भविष्य कैसा रहेगा, आगे क्या करेगा?
जी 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 बिल्कुल बिल्कुल। जी माता जी।
बिल्कुल बेटे, आपको बताना चाहूंगी, हम बार-बार कहते हैं कि भविष्य को छोड़ दीजिए, आज के जीवन को जीजिए कि हमें इस समय क्या करना है, कौन सा ग्रह चल रहा है, किस ग्रह की हमें अपने जीवन में शांति करनी है। आगे की देखेंगे कि हमेशा पल उतरता चढ़ता रहता है। अगर मैं आज कहूं कि इनके भविष्य में कठिनाई है तो कल की बजाय आप तो आज ही चिंता में बैठ जाएंगे। नहीं बेटे, जो आज चल रहा है समय उसको देखिए और उस चीज को अगर नकारात्मक है तो उसको ठीक कीजिए और अच्छा है तो उसको अपने जीवन में और अच्छा बनाने का प्रयास कीजिए। बेटे का तुला लगन है, पोते का आपका तुला लगन है, मिथुन इनकी राशि है, मांगलिक इनका दोष है, गुरु ग्रह इनका उच्च का है, मंगल इनका उच्च का है, कुंडली बहुत अच्छी है, लेकिन नक्षत्र है जो आर्द्रा नक्षत्र है, स्वामी राहु है, तो कहीं ना कहीं बच्चे की पढ़ाई में, इनकी सेहत में थोड़ी सी खराबी हो सकती है, हल्का फुल्का इनके पेट में थोड़ा सा इन्फेक्शन हो सकता है, खाने पीने की चीज इसको किसी तरह ना किसी तरह इनको सूट नहीं करेगी। तो कुंडली का ठीक कराना, देखिए जब जब कोई ग्रह आता है तब तब हमारी बीमारियों का आगमन हो जाता है। राहु की महादशा चल रही है, आपको ये राहु का जो कष्टकारी पीरियड है बच्चे का, चौदह से उनतीस तक राहु की महादशा है, तो प्रयास कीजिए जितना जल्दी हो सके बच्चे की राहु ग्रह की शांति कराइए, तभी बच्चे के कहीं ना कहीं कष्ट मिटेंगे। और एक छोटा सा उपाय हमारी तरफ से ये तोहफा है कि बिना उपाय तो हम आपको जाने नहीं देंगे, क्योंकि जीवन में आज से पहले नहीं, आठ दस साल से पहले विभिन्न विभिन्न चैनल के माध्यम से लोगों को सिर्फ उपायों से ही राहत मिली है। तो ऑपरेशन चाहे कितना भी बड़ा क्यों ना करा ले जीवन में, लेकिन दवा आपको खानी पड़ती है, तो छोटा सा उपाय तो आपको करना ही पड़ेगा। थोड़े से जो लेने हैं उनको गोमूत्र के अंदर भिगो देने हैं और लाल कपड़े में बांध करके पोते के सिरहाने रखना है। सुबह उठ करके पक्षियों को डाल देना। एक महीना लगातार ये उपाय करें और अपने पोते के वजन के बराबर सतनजा लें और शनि अमावस्या है जाकर के गौशाला में दान कर दे तो इनके ग्रहों की शांति हो जाएगी।
जी, और अगले दर्शक हैं हमारे साथ, स्वागत है आपका, जय माता दी।
हाँ हेलो, नमस्कार जी, जय माता दी।
जी, आपका नाम?
मेरा नाम ऊषा है,
जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
पंजाब से बात कर रही हूँ मैं।
जी जी, आप अपने बारे में जानना चाहते हैं?
नहीं, मेरी नंद के बेटे के बारे में।
जी जी, तो डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
हाँ जी, सुरेंद्र कुमार उसका नाम है।
जी जी।
उनतीस ग्यारह पचहत्तर।
उनतीस ग्यारह
पचहत्तर, सेवेंटी फाइव।
सेवेंटी फाइव, उनतीस ग्यारह पचहत्तर,
तो छः पैंतीस सुबह का जन्म है।
छः सैंतीस सुबह
सुबह का जन्म है और जिला जलंधर में जन्म हुआ है।
जलंधर में ही जन्म हुआ है। तो क्या जानना चाहते हैं आप?
उसकी शादी नहीं हो पा रही, रिश्ते बहुत आ रहे हैं पर कोई कामयाब नहीं हो रहा है।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल
भी ऐसा कोई उपाय बताइए जिससे इसकी शादी हुई, उसकी उम्र भी अब हो रही है।
बिल्कुल, guru maa आपको उपाय बताएंगे जरूर।
बिल्कुल, आप हम उपाय बताएंगे आपसे और उपाय से इनकी सवा महीने के अंदर अंदर विवाह का योग बन जाएगा। लेकिन आपको एक बात बता देना चाहते हैं, बिटिया आपकी मांगलिक है, इसलिए ये विवाह में रुकावट हो रही है। मांगलिक है ये और गुरु की महादशा चल रही है, विवाह का योग चल रहा है, कहीं गुरु इनका उचका है और कुंडली में कोई दोष इनका भी इतना ज्यादा नहीं बना हुआ है, लेकिन हाँ एक विष दोष बना हुआ है, चंद्रमा शनि की युति है। थोड़ा सा विवाह से पहले इस कुंडली का आकलन आप अवश्य करा लेना, वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। मांगलिक लड़का ही ढूंढे और एक छोटा सा उपाय करे, एक पात्र लेना, स्टील का पात्र लेना है, उसके अंदर आपने पिसी हुई हल्दी मिलानी है, चने की दाल मिलानी है, बृहस्पतिवार से शुरू करना है और लगातार एक महीना करना है, शिव शिवलिंग के ऊपर चढ़ाना है। सवा महीने के अंदर अंदर इनका विवाह का योग बन जाएगा और शादी का योग बनता है तो जरूर जरूर इनकी कुंडली का आकलन आप अवश्य कराएं।
बिल्कुल, और अगले दर्शक भी हैं हमारे साथ, <coughs> स्वागत है कार्यक्रम में, जय माता दी। जय माता दी, आप मेरी आवाज सुन रहे हैं?
हेलो।
जी जी
हेलो, श्वेता बोल रही हूँ।
जी श्वेता जी, आपका जी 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 जी, कहाँ से बात कर रहे हैं?
जय माता दी। हरिद्वार से।
अपने बारे में जानना चाहती हैं?
नहीं, भाई के बारे में।
डेट ऑफ बर्थ बता दीजिए।
अट्ठाईस अगस्त सतासी।
28 अगस्त 1987।
सतासी, सुबह के साढ़े नौ बजे का टाइम है।
जी, सुबह के साढ़े नौ बजे। और कहाँ पर हुआ था इनका जन्म?
जी। ये मुजफ्फरनगर।
मुजफ्फरनगर, यूपी। जी, तो क्या जानना चाहते हैं आप अपने के बारे में?
जी।
जॉब के बारे में बहुत दिक्कत आ रही है जॉब में और स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहता।
जी, जॉब और स्वास्थ्य से संबंधित पूछना चाहती हूँ उपाय।
बिल्कुल बेटा, आज तो इनकी कुंडली का आकलन कर रहे हैं, लेकिन अभी जो आपको उपाय बताया जाएगा वो भी आप करेंगे तो इनके कार्यों में जो बाधा है वो समाप्त हो जाएगी। कन्या इनका लगन है और कन्या ही इनकी राशि है, ये भी मांगलिक है, पूर्ण इनको पितृदोष बना हुआ है, इनका स्वास्थ्य खराब रहेगा, कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ बीमारी इनको लगी रहेगी, हर कार्य में इनको बाधा होगी, लेकिन कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी का इनका योग बना हुआ है, क्योंकि सूर्य इनका उच्च का स्वयं होकर अपनी राशि में बैठा हुआ है। बहुत अच्छा एक आदित्य योग बना हुआ है, तो कुंडली बहुत अच्छी है। एक बार पितृदोष की शांति कराइए तो इनको बहुत अच्छा इनके जीवन में सेहत भी ठीक हो जाएगी और जो बार बार रुकावट आ रही है इनके नौकरी के योग में वो भी दूर हो जाएगी। देखिए, कोई भी दोष होता है कुंडली में, जब तक आप उसकी शांति नहीं कराएँगे बार बार आपके जीवन में परेशानी होती चली जाएगी। नौकरी के लिए आज इनको और स्वास्थ्य के लिए एक उपाय बता देते हैं। 40 दिन लगातार शिव भगवान पर इनको शहद अर्पित करना है, लगातार करके देखें, इनका सेहत भी बिल्कुल ठीक हो जाएगी और नौकरी भी इनको कहीं ना कहीं अवश्य मिल जाएगी।
बिल्कुल, और लगातार guru maa बहुत सारे दर्शक आपसे बात करना चाहते हैं, एक के बाद एक कॉल आ रहे हैं हमारे पास। अगले दर्शक भी हैं, स्वागत है आपका कार्यक्रम में। जय माता दी।
जय माता दी जी।
जी, आपका नाम?
मेरा नाम मनप्रीत कौर है जी।
मनप्रीत जी, कहाँ से बात कर रहे हैं आप?
हम बठिंडा से जी।
जी जी, तो आप अपने बारे में जानना चाहती हैं?
नहीं जी, अपने पति के बारे में।
जी, उनकी डेट ऑफ बर्थ बताइए।
चौदह जून
14 जून
उन्नीस सौ बहत्तर। बहत्तर सेवन सेवेंटी टू।
1972। जी, 14 जून 1972। जन्म का समय?
सुबह तीन बजकर पंद्रह मिनट।
सुबह तीन बजकर पंद्रह मिनट पर जन्म हुआ था। और कहाँ पर हुआ था इनका जन्म?
मुक्तसर पंजाब में।
मुक्तसर पंजाब में। तो क्या जानना चाहती हैं आप?
मैडम, एक तो हमने किसी के साथ मिलकर खेत लिया है ठेके पर, वो हमारे साथ कैसा रहेगा? और एक मैडम, हमने घर बनाना है, कब तक है हमारे घर का योग?
जी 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 जी।
बिल्कुल बेटा, ये पहले इनकी कुंडली के विषय में आप जाने। मेष इनका लगन है, कर्क इनकी राशि है, संपूर्ण मातृ दोष बना हुआ है, संपूर्ण इनको विष दोष बना हुआ है, संपूर्ण इनको ग्रहण दोष बना हुआ है और गुरु चांडाल योग भी इनको बना हुआ है। तो प्रयास करे, गुरु इनका बहुत अच्छा ऊंच का होके भाग्य स्थान पे बैठा हुआ है, लेकिन राहु की युति, राहु साथ में है, तो कहीं ना कहीं परेशानी इनके भाग्य में रुकावट होती है, इनके कार्य में रुकावट होती है। केतु की महादशा चल रही है, आप लाख प्रयास कर ले, कोशिश कर ले, आप चाहे खेत खरीद ले या कोई प्रयास करते रहे, लेकिन कहीं ना कहीं उनमें परेशानी आकर के खड़ी हो जाएगी। तो हम यही कहेंगे कि समय रहते हुए अपने ग्रहों की शांति कीजिए, अपने कर्मों को, अपने भाग्य को सुधारिए, तभी हमारे जीवन में हमें सफलता प्राप्त होती है। एक बार केतु ग्रह की शांति आप अवश्य कराएं, एक छोटा सा उपाय करें। मकान का योग इनका बहुत जोर शोर से चल रहा है, कभी ना कभी तीन, अगर आज वाला उपाय आप करते हैं तो हम यहाँ दावे से कहते हैं 3 या 6 महीने के अंदर अंदर आपका मकान बन जाएगा। उपाय आपको क्या करना है, सबसे पहले आपने 5 कड़वे नीम के पौधे लेने हैं, जो खेत इन्होंने खरीदे वहां जाकर के लगा देना है। एक तो इसके ग्रह की शांति हो जाएगी, देखिए, समय रहेगा तो आपको जरूर सारी जानकारी और ज्ञान देंगे कि एक एक नमक, मिर्च और तेल, पेड़ पौधा, फूल, पृथ्वी के एक एक चीज में हमारे ग्रहों का रहस्य छुपा हुआ है। सिर्फ जानने की देर है, आपकी उंगली पकड़ने की देर है। जरूर आपको इनसे राहत मिलेगी। ये पांच पौधे लगाइए और मकान के लिए चार बेसन के लड्डू बृहस्पतिवार को गाय को खिलाना शुरू करें। लगातार तीन महीना ये खिलाए तो आपका मकान का भी योग अवश्य बन जाएगा।
जी guru maa, आप ज्योतिष के ज्ञान का सागर हैं, आप उपाय विशेषज्ञ आपको कहा जाता है। तो आज जिस विषय पर हम चर्चा कर रहे हैं कि बाधाओं को दूर कर उन्नति के उपाय आप बताएं।
बिल्कुल, सभी भक्त बहुत देर से इंतजार कर रहे होंगे कि guru maa ने हमें उपाय नहीं बताया। देखिए, मैं जो भी कहूंगी, कहते हैं कि वाक सिद्धि बहुत एक बड़ी चीज होती है। अगर आप दिल से किसी को दुआ देंगे तो वो दुआ लग जाती है, अगर दिल से आपको किसी को बददुआ देते हैं तो वो बददुआ लग जाती है। हमने इतने अपने जीवन में लाखों करोड़ों लोगों को उपायों से फायदा किया है और मैं ये कहती हूँ कि जब आपको फायदा हो तो आप जानना। आज मैं आपको एक छोटा सा उपाय बता के यहाँ जा रही हूँ और चमत्कार कैसे होंगे मुझे जरूर बताना। अगर आपके कार्य में बाधा है, आपका कोई कार्य नहीं बन रहा है, आप बार बार प्रयास कर रहे हैं, आपको नौकरी नहीं मिल रही है, जीवन में परेशानी हो रही है, हर कार्य में बाधा रुकावट हो रही है, तो मैं आपको आज एक उपाय बताना चाह रही हूँ। मंगलवार को आपने ये उपाय करना है। पांच गुलाब के फूल लेने हैं, पांच रुपए का एक सिक्का लेना है और पांच बत्ती का चमेली के तेल का दिया लगाना है और हनुमान जी को जाकर के आपने चढ़ा करके ये तेल का दिया लगा देना है। लगातार आप पांच मंगलवार ये उपाय करते हैं। थोड़ी सी लाल मसूर की दाल और थोड़ा सा ढाई सौ दो सौ ग्राम गुड़ लेकर के बाबा के चरणों में रख दें और पांच बार हनुमान चालीसा का पाठ करें। पांच मंगलवार में कहीं ना कहीं अगर आप रोजगार हैं तो आपको रोजगार अवश्य मिल जाए।
जी बिल्कुल दर्शकों, ये उपाय आप अपनाइए और देखिए किस तरह से उन्नति आपके जीवन में आती है। guru maa, बहुत बहुत धन्यवाद आपका कार्यक्रम में आने के लिए।
जय माता दी।
चलिए इसी के साथ फिलहाल मुझे दीजिए इजाजत, नमस्कार।
guru maa प्रज्ञाचार्य श्रीमती Manju Bhardwaj जी से संपर्क करने हेतु हमारा पता है सी अट्ठारह first floor, opposite pillar number तीन सौ इक्यावन, रमेश नगर, नई दिल्ली। हमारा ईमेल आईडी ग्रहों की माया at the rate Gmail dot com एवं हमारा वेबसाइट एड्रेस है डब्ल्यू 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 डॉट ग्रहों की माया डॉट कॉम।